जैहिन दोस्तों मेरा नामे राकेश दोस्तों आप सब तो जानते हैं कि हुआवे का बैन वाला पंगा काफी सीरिस हो चुका है तो यहां पर क्या हो रखा कि 90 डेस का टाइम मिला था और यह टाइम पूरा हो रहा है 19 ओफ अगस्त को तो इसके बाद क्या होगा हो सकता है कि आपको सपोर्ट नहीं मिलेगा गूगल का और यहां पर यह मामला इतना ज्यादा सीरियस है कि यहां पर ऐसे जो यूए सारी कंट्रीज पर दबाव डालने कोशिश कर रहा मैक्सिम कंट्रीज पर लेकिन इसी बीच यहां पर क्या किया हुआवे ने क्या कर दिया अपना नय OS अनाूउन्स कर दिया और यह OS के बारे में काफी इंट्रस्टिंग बाते में आपको बताने वाला हूं सब्सक्राइब ग्यान थेरपी प्रेस बेल आइकन एंड डोल्क मिस अप्डेट तो यहां पर हुआवे का बैन वाली प्रोब्लम के बारे में तो आप सब लोग जानते हैं तो यहां पर हुआवे ना अपने पहले से एक OS पर काम कर रहा था जो बड़ी कंपनी होती है वो क्या नाम चाइना में होगा लेकिन अगर हम लोग ग्लोबली की बात करें तो यहां पर क्या नाम होगा यहां पर होगा ओक OS और इस OS की टेस्टिंग आपका करने में लगे हैं हुआवे के साथ साथ आपका Xiaomi, Oppo, Vivo जैसी कंपनी भी इनका साथ दे रहे हैं क्यों दे रहे हैं क्यो यहां पर Huawei ने इसको टेस्ट किया और टेस्ट करने के बाद एक रिपोर्ट दिया, रिपोर्ट देने में इन्हों ने कहा कि हमारा जो OS है वो Android के मुकाबले 60% faster है और साथ ही में यह भी कहा कि इनका जो security system है वो advanced है, काफी अच्छे वाला है, तो यहां पर लेकिन ऐसा Google का कहना कुछ हो रहा है, Google ने कहा कि इनका जो security वाला system है वो इतना strong नहीं है, इसको असानी से hack किया जा सकता है, हाला कि Google तो यह चीज कहे गई क्योंकि उसका competitor है, तो वो कुछ भी कह सकता है, यहां पर इतना जरूरी निया, इसकी बात को serious लेना या फिर हो भी सकता है, ले जब यहां पर ऐसा कुछ होने वाला है, कि यहां पर जितने भी Google Play Store के अप्लिकेशन से इस सारी की सारी इसको support करेंगी, इससे फायदा क्या होगा, इससे सबसे बड़ा फायदा यह है, कि यहां पर यह वाला जो ओवाला जो popularity थोड़ा तेजी से gain कर सकता है, यहां पर reason क्या इसके पीछे कि जो developer लोग हैं, जो यह अप्लिकेशन से बनाते हैं, यह क्या करेंगे, क्योंकि यह वही Play Store के अप्लिकेशन से जो इसको support कर सकता असानी से, तो यह असानी से इनको बहुत ज्यादा change करने की जरूरत नहीं है, यानि कि इसकी वैसे क्या होगा, यह लोग क्या इसके अप्लिकेशन से जैसे Play Store हो गया, Google Maps हो गया, यह Gmail हो गया, इनको यहाँ पर use नहीं कर सकता, यह क्योंकि यहाँ पर ban हो जाएगा, तो यह लोग क्या कर सकते हैं, इसके alternatives कुछ यहाँ पर नई चीजे लोँच कर सकते हैं, नए तरीके दिखा सकते हैं, तो वहाँ से इन निकला, सिक्योर निकला, तो पब्लिक को, यानि कि लोगों को यह पसंद आएगा, और अगर पसंद आएगा, तो वह इसको use करना चाहेंगे, पर यहाँ पर रिस्क भी है, कि अगर पसंद नहीं आता, तो यहाँ पर हुआवे को प्रॉब्लम हो सकती है, आपको याद होगा Microsoft, Lumia वाले जो phones आते थे, Nokia कि उसमें क्या करते थे, लोगों को पसंद नहीं आएगा, पॉपलर नहीं हो पाई, अप्लिकेशन नहीं मिलती इतनी जादा, तो इसके लिए Google बिल्कुल नहीं चाहेगा, कि इनका OS लोंच हो, यहाँ पे Google कोशिश भी कर रहा है, कि इनकी problem आपस में sold out हो जाए, ऐसी reports आईए सामने कुछ, खबरों की माने, तो यहाँ पे क्या है कि यह चीजे होने वाली है, interesting है, तो इसी की वज़ा से देखा जाए Google भी tension में, क्योंकि अगर इनका OS popular हो जाता है, तो यहाँ पे क्या होगा, यह लोग तो अपने phone में use करेंगे, क्योंकि इनकी मजबूरी हो जाएगी, अगर ban हो जाता है, तो बाकी companies भी इनकी तरफ shift होने की कोशिश करेंगी, और वो इसलिए करेंगी, क्योंकि इनको अपने business को जाहिर सी बाता आगे बढ़ाना है, तो यहाँ पे phone को बेचना है, तो पबलिक को जो पसंद आएगा, वही इनको देना होगा, तो यहाँ पे ऐसे लड़ाई काफी तगड़ी है, और साथ ही साथ क्या कि इस OS को, यानि कि Huawei को कह सकते हैं, सारे के सारे Chinese brand भी support करने की कोशिश करेंगी, क्यों करेंगी, क्यों कि यहाँ पे देखा जाए, Google ने भी कुछ ऐसे किया, US ने ban किया, तो सारे की सारी companies, जितनी भी बड़ी-बड़ी companies, सब क्या कर रही है, Huawei का साथ छोड़ रही है, तो यह लोग भी क्या करेंगे, सारे Chinese companies जो है, यह क्या करेंगी, एक होने ही कोशिश करेंगी, तो यहाँ पे सीधी सी बात अगर यह problem solve हो जाती है, क्योंकि यहाँ पे Google भी चाता है, Huawei भी चात लेकने को मिल सकते है, अगर problem solve होई तो भी, बाकी आपको क्या लगता है, कौन सा OS कितना कमाल का होने वाला है, या फिर अगर ऐसा कोई OS आता है, तो आप क्या ऐसे phone को लेना पसंद करेंगे शुरू में, क्योंकि हर कोई एक बार सोचेगा जरूर, फिर भी मुझे comment करके उमीद है दोस्तों आपको ये वीडियो पसंद आई होगी, आप लोग comment कर रहे थे न, सोचा मैंने थोड़ा सा information देनी की कुशिश करते है, तो अगर आपको वीडियो पसंद आती है, वीडियो को like जरू कर देना और चैनल पे नए चैनल को subscribe कर लेना, फिर मिलते है दोस्तो के लिए वीडियो में तब तक के लिए, बाई बाई